नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। आज है 13 मार्च का दिन और 13 मार्च के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते हैं उन सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, हाल ही में जारी की गई सिपरी की हथियार आयातक संबंधी सूची में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो हाल ही में जो सिपरी की हथियार आयातक संबंधी सूची जारी की गई है, इस सूची में भारत को इस सूची में भारत को दूसरा स्थान दिया गया है। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि हथियार संबंधी जो मतलब हथियार के आयातक की दृष्टि से देश हैं उसमें भारत को दूसरा स्थान दिया गया। तो इसे आप याद देखिएगा। हाल ही में जो सिपरी है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, हाल ही में जो Stockholm International Peace Research Institute है, इसको हम शॉर्ट फॉर्म में सिपरी कहते हैं, सिपरी के द्वारा जो है Trends in International Arms Transfer 2019 पर एक रिपोर्ट जारी की गई है तथा इस रिपोर्ट के अनुसार जो हमारा प्यारा देश भारत है दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा हथियार आयातक देश है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। जो हाल ही में सिपरी की रिपोर्ट जारी की गई है ट्रेंड्स इंटरनेशनल आर्म्स ट्रांसफर 2019, इस रिपोर्ट के अनुसार जो हमारा प्यारा देश भारत है वह दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा हथियार आयातक देश है। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद जो विश्व के शीर्ष पांच देश हैं वो कौन-कौन से हैं, इसे भी आपको दिमाग में रखना है। तो विश्व में सबसे पहला जो हथियार आयातक देश है वो आपका सऊदी अरब है, यानी हथियारों को आयात करने आयात करने के मामले में जो सऊदी अरब है वो नम-, पहले नंबर पे है, उसके बाद भारत है, उसके बाद मिस्र है, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया है और उसके बाद चीन है। तो ये पांच शीर्ष देश हैं जो हथियार आयात आयात करते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो रिपोर्ट है वह सिपरी के द्वारा जारी की गई है। तो तथा सिपरी का फुल नेम क्या होता है? तो Stockholm International Peace Research Institute. तथा सिपरी की जो स्थापना है यह 6 मई उन्नीस सौ छियानवे को की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है स्वीडन में। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। पहले प्रश्न का हमारा राइट आंसर था ऑप्शन बी, यानी कि दूसरा स्थान। भारत जो है दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा हथियार आयातक देश है। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किसे सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हाल ही में बीएसएफ के महानिदेशक का जो अतिरिक्त प्रभार है यह एस एस देसवाल को दिया गया है। तो इस प्रश्न का ऑप्शन जो बी है हमारा बिल्कुल सही है। एस एस देसवाल को जो है बीएसएफ यानी कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का महानिदेशक बनाया गया है। इसके साथ इनको यह जो महानिदेशक का पद है यह अतिरिक्त प्रभार के आधार पर दिया गया है। तो आप इसे याद रखिएगा, ये जो एस एस देसवाल हैं ये आईटीबीपी के महानिदेशक हैं। इसके अलावा इनको हाल ही में बीएसएफ के महानिदेशक का भी अतिरिक्त कार्यभार सौंप दिया गया है। तो इसे आप याद रखिएगा, ये जो एस एस देसवाल है ये आईटीबीपी और बीएसएफ दोनों के अब महानिदेशक बन गए हैं। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा ये जो एस एस देसवाल है ये उन्नीस सौ चौरासी बैच के हरियाणा कैडर के आईपीएस ऑफिसर भी हैं। तो इसे आप याद रखिएगा। अब बीएसएफ के ये महानिदेशक बने हैं तो यह जो बीएसएफ है हमारा बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, इसकी जो स्थापना है 1 दिसंबर 1965 को की गई थी। तथा बीएसएफ का मेन उद्देश्य क्या था इसको स्थापित करने का, कि देश की सीमाओं की सुरक्षा को सुनिश्चित करने के लिए जो है बीएसएफ की स्थापना भारत सरकार के द्वारा की गई थी 1 दिसंबर 1965 को। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा जो हमारी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज हैं ये भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा, भारत बांग्लादेश अंतर्राष्ट्रीय सीमा, इसके अलावा जो हमारा एलओसी है वहाँ पे इनको तैनात किया जाता है। इसके अलावा यह जो बीएसएफ है यह नक्सल विरोधी ऑपरेशन में भी कार्य करती है। तो इतनी जानकारी आपको याद रखनी है दूसरे प्रश्न से रिलेटेड। तथा दूसरे प्रश्न का हमारा राइट आंसर है option B S S Deswal. अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में भारत ने कोरोना वायरस संक्रमण को रोकने के उद्देश्य से किस तारीख तक सभी जो टूरिस्ट वीजा हैं यानी कि पर्यटन वीजा हैं उनको निलंबित कर दिया है? तो हाल ही में भारत ने कोरोना वायरस संक्रमण को रोकने के उद्देश्य से लगभग 15 अप्रैल तक, आप याद देखिएगा 15 अप्रैल तक भारत ने सभी टूरिस्ट वीजा जो हैं उनको कैंसिल कर दिया है। तो ऑप्शन जो ए है हमारा बिल्कुल सही है, 15 अप्रैल तक भारत सरकार ने सभी पर्यटन वीजा यानी कि टूरिस्ट वीजा जो है उसको निलंबित कर दिया है। तो ऑप्शन जो ए है हमारा बिल्कुल सही है, आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसके साथ ही जो है कोरोना वायरस का संक्रमण दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है, तो इसको देखते हुए जो न्यू दिल्ली की गवर्नमेंट है, आप याद रखिएगा जो न्यू दिल्ली की गवर्नमेंट है और जो केरल सरकार है उसने अपने राज्य में 31 मार्च तक जो है सभी सिनेमा घरों को बंद करने का, सभी सिनेमा घर और स्कूलों को बंद करने का निर्देश भी जारी कर दिया है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, भारत सरकार के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 का जो आयोजन है वह कहाँ पे किया जाएगा? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 का जो आयोजन है यह लेह में किया जाएगा। तो ऑप्शन जो डी है हमारा बिल्कुल सही है, लेह में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 का जो है आयोजन किया जाएगा। तो आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन जो डी है हमारा बिल्कुल सही है। यहाँ पे आप देख रहे हैं इस वर्ष 2020 में हमारा छठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाएगा। कहाँ पे?
तो लेह में मनाया जाएगा, तो इसे आप याद रखिएगा। तथा इस अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का जो नेतृत्व है वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी करेंगे, तो आप इसे याद रखिएगा। तथा हमारा जो छठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है यह 21 जून को लद्दाख की राजधानी लेह में मनाया जाएगा, तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की बात है, तो आइए देख लेते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस हमारा है वह कब से मनाया जा रहा है। तो सबसे पहले यह जो हमारा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है इसको मनाने का जो विचार है सितंबर 2014 में संयुक्त राष्ट्र महासभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। बाद में दिसंबर 2014 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने सर्वसम्मति से 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा कर दी। तो आप इसे याद रखिएगा, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस जो है मनाए जाने की घोषणा इसने की थी पूरी सर्वसम्मति से। तथा जो हमारा पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था यह 21 जून 2015 को मनाया गया था। तो ये भी डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहला जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस था यह 21 जून 2015 को मनाया गया था। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में किस देश की संसद द्वारा पारित प्रस्ताव के अनुसार वहां के राष्ट्रपति 2036 तक अपने पद पर बने रह सकते हैं? तो हाल ही में जो है संसद है कहाँ की, रूस की। रूस की संसद को हम ड्यूमा कहते हैं। तो रूस की जो संसद है ड्यूमा, उसने अपने यहाँ प्रस्ताव पारित किया है तथा इस प्रस्ताव के अनुसार वहाँ के जो राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, आप याद रखिएगा रूस के जो राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, वह 2036 तक अपने पद पर बने रह सकते हैं। यानी 2036 तक जो है व्लादिमीर पुतिन रूस के राष्ट्रपति रह सकते हैं। तो ऑप्शन जो इसका सी है हमारा बिल्कुल सही है। रूस की जो सांसद है ड्यूमा, इसने इस प्रकार का प्रस्ताव पारित किया है कि जो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन, वह 2036 तक अपने पद पे बने रह सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं रूस का जो निचला सदन है ड्यूमा ने एक ऐसे प्रस्ताव पर मुहर लगा दी है जिससे पुतिन यानी कि व्लादिमीर पुतिन का जो कार्यकाल है दो और टर्म के लिए बढ़ सकता है। अब वे 2036 तक देश के राष्ट्रपति बने रह सकते हैं। हालांकि 2024 में जो है पुतिन का जो चौथा कार्यकाल है राष्ट्रपति का वो खत्म होने वाला है, परंतु इनका जो कार्यकाल है अब 2036 तक बना रह सकता है। अब इस प्रकार का जो प्रस्ताव है वहाँ की संसद ने पारित कर दिया है तथा रूस की संसद को ड्यूमा कहा जाता है। अब यहाँ पे बात रूस की है, तो रूस की राजधानी है मास्को, यहाँ की मुद्रा है रूबल, राष्ट्रपति यहाँ के हैं व्लादिमीर पुतिन। तो आप इसे याद रखिएगा। पांचवें प्रश्न का हमारा ऑप्शन सी बिल्कुल सही था, रूस। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में सुर्खियों में रही शादी भाग्य योजना किस राज्य से संबंधित है?
तो हाल ही में जो सुर्खियों में योजना चल रही है शादी भाग्य योजना, क्यों सुर्खियों में, सबसे पहले ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि इस योजना को हाल ही में बंद कर दिया गया है। किसके द्वारा? तो कर्नाटक सरकार की यह योजना थी शादी भाग्य योजना, इसको हाल ही में बंद कर दिया गया है, इसी कारण से यह योजना सुर्खियों में है। तो ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, कर्नाटक सरकार की यह योजना थी शादी भाग्य योजना, इसको अब बंद कर दिया गया है, इसी कारण से यह योजना जो है सुर्खियों में है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कर्नाटक सरकार ने 2013 में पिछली सरकार के द्वारा शुरू की गई शादी भाग्य योजना को अपने यहाँ बंद कर दिया है। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो शादी भाग्य योजना थी, इस योजना के तहत मुस्लिम दुल्हनों को शादी के खर्च के लिए पचास हजार रुपये की वित्तीय सहायता दी जाती थी। इसके लिए अब लाभार्थी को अपने आधार और बीपीएल कार्ड जमा करने पड़ते थे, परंतु अब इस योजना को बंद कर दिया है सरकार, मतलब किसने, कर्नाटक सरकार ने। तो आप इसे याद रखिएगा, अब कर्नाटक सरकार ने इसको बंद किया है। तो कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु, यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं बी एस येदियुरप्पा, यहाँ के राज्यपाल हैं वजुभाई वाला। तथा छठवें प्रश्न का हमारा राइट आंसर है ऑप्शन ए, कर्नाटक की गवर्नमेंट। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, हाल ही में विंग्स इंडिया 2020 कार्यक्रम का जो आयोजन है वह कहाँ पे किया जा रहा है? तो विंग्स इंडिया कार्यक्रम 2020 का जो आयोजन है यह हैदराबाद में किया जा रहा है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ऑप्शन ए, हैदराबाद में किया किया जा रहा है जो है विंग्स इंडिया कार्यक्रम का आयोजन। तो आप इसे याद देखिएगा, ऑप्शन जो ए है हमारा बिल्कुल सही है। यहाँ पे आप देख रहे हैं नागरिक विमानन मंत्रालय के द्वारा भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी कि इसको शॉर्ट फॉर्म हम ए आई आई कहते हैं, तथा भारतीय वाणिज्य अवयव एवं उद्योग परिसंघ के साथ मिलकर तेलंगाना सरकार जो है विंग्स इंडिया 2020 कार्यक्रम का आयोजन कर रही है। तो इसे आप याद रखिएगा, तेलंगाना के हैदराबाद में जो है विंग्स इंडिया 2020 कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा प्रेजेंट टाइम में हमारे केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री हैं हरदीप सिंह पुरी, तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगला प्रश्न हमारा कह रहा है, हाल ही में वर्ल्ड किडनी डे कब मनाया गया? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो हाल ही में वर्ल्ड किडनी डे कब मनाया गया है? तो 12 मार्च के दिन, यानी प्रतिवर्ष 12 मार्च के दिन जो है वर्ल्ड किडनी डे मनाया जाता है। तो ऑप्शन जो इसका सी है हमारा बिल्कुल सही है, यहाँ पे आप देख रहे हैं। तथा इसकी जो थीम है इस वर्ष की वर्ल्ड किडनी डे की, kidney health for everyone everywhere, from prevention to detection and equitable access to care. तो ये आप याद रखिएगा, इसकी थीम भी आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। तथा 12 मार्च को जो है वर्ल्ड किडनी डे मनाया गया है।
अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में बीबीसी पोल में विश्व के अब तक के सबसे महानतम नेता कौन चुने गए हैं? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पूछा जा रहा है। हाल ही में बीबीसी की एक पोल की गई है तथा बीबीसी की इस पोल के अनुसार पूरे विश्व में अब तक के इतिहास में जो सबसे महानतम नेता है वो कौन चुने गए हैं? तो बीबीसी की पोल के अनुसार विश्व के अब तक के सबसे महानतम नेता चुने गए हैं महाराजा रणजीत सिंह। यानी ऑप्शन जो बी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। जो महाराजा रणजीत सिंह है ये बीबीसी पोल के अनुसार विश्व के अब तक के सबसे महानतम नेता चुने गए हैं। तो ऑप्शन जो इसका बी है हमारा बिल्कुल सही है, आप इसे याद रखिएगा, महाराजा रणजीत सिंह। यहाँ पे आप देख रहे हैं भारत में सिख साम्राज्य के उन्नीसवीं सदी के शासक महाराजा रणजीत सिंह को बीबीसी वर्ल्ड हिस्ट्रीज मैगजीन के द्वारा कराए गए सर्वे के बाद greatest leader of all time यानी अब तक के सबसे महानतम नेता चुना गया है। तो आप इसे याद रखिएगा, महाराजा रणजीत सिंह। उसके बाद दूसरे स्थान पे हैं अफ्रीकी स्वतंत्रता सेनानी अमिल्कर कैबरल और तीसरे स्थान पे है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल। तो इसे आप याद रखिएगा, यहाँ पे आप पिक्चर में देख रहे हैं, यह है महाराजा रणजीत सिंह, जिनको बीबीसी पोल के अनुसार अब तक का सबसे महानतम नेता चुना गया है। आज का लास्ट प्रश्न हमारा है, हाल ही में महिलाओं के कौशल विकास के लिए डीजी पाइवोट कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो हाल ही में महिलाओं में कौशल विकास के लिए जो डीजी पिवोट कार्यक्रम है यह शुरू किया गया है गूगल के द्वारा। यानी ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। हाल ही में महिलाओं के कौशल विकास के लिए जो डीजी पाइवोट कार्यक्रम है इसको शुरू किया गया है गूगल के द्वारा। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। पिक्चर में आप देख रहे हैं यहाँ पे गूगल इंडिया ने महिलाओं के लिए, मतलब महिलाओं में कौशल विकास कार्यक्रम को बढ़ावा देने के लिए जो है डीजी पाइवोट कार्यक्रम को शुरू किया गया है तथा इस कार्यक्रम का जो उद्देश्य है उन महिलाओं के लिए आरंभ करना जो ब्रेक के बाद अपने कॉरपोरेट करियर में वापस आने की कोशिश कर रही होती हैं या जो जॉब करते हुए अपना करियर डिजिटल मार्केटिंग पर शिफ्ट करने की योजना बना, बना रही हैं, उन प्रकार की महिलाओं के लिए यह कार्यक्रम चालू किया गया है गूगल इंडिया के द्वारा। तो आप इसे याद रखिएगा। अब गूगल के द्वारा यह कार्यक्रम शुरू किया गया है तो गूगल के संस्थापक है लैरी पेज, इसकी स्थापना 4 सितंबर उन्नीस को की गई थी। इसके सीईओ हैं सुंदर पिचाई और इसका हेडक्वार्टर प्रेजेंट टाइम में है यूएसए के कैलिफोर्निया शहर में। तो इतनी चीज़ें आपको याद रखनी है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने 13 मार्च से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्न बन सकते थे उन सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के प्रश्नों को हमने कवर कर लिया है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.